अस्सलाम वालेकुम। तो स्वागत है आप सभी का Gyapan academy के इस नए और लेटेस्ट वीडियो में। आज के इस वीडियो में हम लोग urdu shayeri की कुछ अहम तरीन नुक्ते पर डिस्कस करने वाले हैं, यानी कि urdu shayeri के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जिस पर एकदम गहरा डीपली चर्चा होने वाला है आज की इस वीडियो में। और आप लोगों को पता होगा कि urdu shayeri Urdu grammar के अंतर्गत ही आता है, मतलब Urdu grammar में सब कुछ आ जाता है, क्योंकि हम लोग उर्दू सीखने के लिए Urdu grammar पढ़ते हैं ना। तो Urdu grammar में हिस्से नसर आता है, हिस्से शायरी आता है, अफसाना, नज़्म, गज़ल, दास्तान, मरसिया, हर एक चीज़ Urdu grammar के अंतर्गत आ जाता है, ठीक है। और जितना भी मैं आप लोगों को अभी टॉपिक वन बाई वन करके पढ़ा रही हूँ, ये सब क्या है, Urdu grammar ही है। और आज के इस वीडियो में हम लोग जो पढ़ने वाले हैं ये भी Urdu grammar है, क्योंकि Urdu grammar का ही एक हिस्सा है urdu shayeri, और urdu shayeri के कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले हैं, ठीक है। तो आप यूँ कह सकते हैं कि Urdu grammar के urdu shayeri का कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो कि आप लोगों के बोर्ड एग्ज़ाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट है। जितना भी टॉपिक आज के इस वीडियो में डिस्कस होने वाला है, जितना भी टॉपिक हम लोग कवर करने वाले हैं आज के इस वीडियो में, ये आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और आप लोगों को ये चीज़ पता होनी चाहिए कि मैं जितना भी टॉपिक पढ़ाती हूँ ना, वो सारा का सारा आप लोगों के एग्ज़ाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट होता है। तो मुझे ये बताने की ज़रूरत नहीं है कि ये टॉपिक कितना इंपॉर्टेंट है, आप लोग बहुत समझदार हैं और आप लोगों को पता होगा कि ये मतलब हर साल इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, और ख़ास तौर से 2024 के एग्ज़ाम के लिए ये तो बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही महत्वपूर्ण है, ठीक है। तो चलिए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को अंत तक बिना स्किप किए देखिएगा ताकि हर एक पॉइंट समझ में आए और एक भी क्वेश्चन आप लोग छोड़ कर नहीं आए। आप लोग अपने एग्ज़ाम में जब बैठें तो इस टॉपिक से एक भी क्वेश्चन पूछेगा ना, तो मैं आप लोगों को विश्वास दिलाती हूँ एक भी क्वेश्चन छोड़ कर नहीं आएंगे। तो चलिए फटाफट without any delay let's go to start. Urdu shayeri में सबसे पहली चीज़ जो आप लोगों के लिए जाननी ज़रूरी है वो है misra. Urdu shayeri में misra अगर आप लोगों को नहीं पता है तो फिर आप क्या urdu shayeri पढ़ेंगे। Urdu shayeri में सबसे पहले समझिए कि misra किसे कहते हैं। ध्यान से सुने, misra आखिर कहते किसे हैं। तो sher का कोई भी एक लाइन misra कहलाता है। ज़रा आप लोग मेरी बात पर गौर करें, मैं क्या बोली कि sher का कोई भी एक लाइन misra कहलाता है। अब यहाँ पर आप लोग बोर्ड पर नज़र दौड़ाएं, बोर्ड पर मैं ढेर सारा sher लिख दी हूँ, इसका कोई भी एक लाइन उठा लीजिए, misra कहलाएगा। ये एक लाइन misra कहलाएगा, ये एक लाइन misra कहलाएगा, ये एक लाइन misra कहलाएगा। मतलब sher का कोई भी एक सतर, एक लाइन misra कहलाता है। अब यहाँ पर ढेर सारा sher है, आप लोग बताएं कि इस sher का पहला misra कौन सा है। और विजुअली बात है, ये है पहला misra, पहला लाइन, पहला सतर को ये हो गया पहला misra कहेंगे। उसी तरह दूसरा misra ये है, तीसरा misra ये है, चौथा misra ये है। तो आप लोग बताएं कमेंट में कि बोर्ड पर टोटल कितने मिसरे हैं।
बहुत ज़्यादा आसान है ना। एक misra, दूसरा misra, तीसरा misra, चौथा misra, पांचवा misra, छठा, सातवां, आठवां, यानी कि बोर्ड पर टोटल आठ मिसरे लिखे गए हैं। ठीक है, आई होप आप लोग को समझ में आ गया होगा। तो misra आप लोगों को समझ में आ गया तो misra पर मैं टिक कर दे रही हूँ। अगर समझ में आया है तो कमेंट में लिख कर ज़रूर बताएं। जो कुछ भी मैं आप लोगों को समझा रही हूँ समझ में आ रहा है तो कमेंट में लिखें कि हाँ मुझे समझ में आ रहा है। प्लस आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करें और शेयर करें ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सकें। ठीक है, अब समझते हैं sher किसे कहते हैं। misra समझ में आ गया ना, misra समझ में आ गया तो sher भी यूं ही आसानी से समझ में आएगा, एकदम चुटकियों का खेल है। ठीक है, misra समझ में आ गया। अब समझते हैं sher को। अब sher का मतलब वो जंगली जानवर, जंगल का राजा sher नहीं समझ लीजिएगा, ये ये वाला sher है। देखिए ऐन वाला एक sher होता है और एक छोटी ये वाला sher होता है, ये हो गया। ठीक है, मतलब छोटी ये नहीं रहता है, ये बड़ी ये रहता है। तो देखिए शीन और ऐन, ये होता है urdu shayeri की sher, और ये जो sher है ना, ये जंगली जानवर वाला sher समझिएगा, मतलब लायन sher, जो जंगल का राजा कहा जाता है ना sher, वो वाला sher ये है। लेकिन ये वाले, इन दोनों sher में अंतर है। ये urdu shayeri की sher है और ये जंगली जानवर जो जंगल का राजा बोला जाता है sher लायन, उस उसको ये इस तरह से लिखा जाता है, ये sher हो गया वो। यानी कि अब हम लोग समझते हैं कि urdu shayeri में इस sher का मतलब क्या होता है, आखिर क्या है sher. बहुत ज़्यादा आसान है, दो मिसरों को मिलाकर एक sher बनता है। यानी कि ये हो गया पहला misra, ये हो गया दूसरा misra, ये दो मिसरे एक साथ है ना, तो इनको इकट्ठे में दोनों को एक साथ क्या कहा जाएगा, sher कहा जाएगा। जी हाँ, sher जो है ना दो मिसरों से मिलकर बना होता है। तो देखिए पहला misra, दूसरा misra, दो मिसरों से मिलकर बन गया एक sher. मतलब इन दोनों sher को एक साथ इकट्ठे में, sher मैं बोल रही हूँ, इन दोनों मिसरों को एक साथ इकट्ठे में क्या कहा जाता है, sher कहा जाता है। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। एक बार फिर से बता दे रही हूँ, sher जो है ना दो मिसरों से मिलकर बना होता है, दो मिसरों से एक sher बनता है, याद रखिएगा। तो यहाँ पर दो misra है, इन दोनों मिसरे को एक साथ क्या कहेंगे, एक sher कहेंगे। उसी तरह आप लोग कमेंट में ये बताएं कि टोटल बोर्ड पर कितने sher लिखे हैं। ये तो पहला sher हो गया, इसी तरह टोटल बोर्ड पर कितने sher हैं, तो ऑब्वियसली बात है दिख जा रहा है ना। ये हो गया दो मिसरों का बना हुआ पहला sher, ये हो गया दो मिसरों का बना हुआ दूसरा sher, ये तीसरा sher, इसमें भी दो मिसरे हैं, और ये चौथा sher, यानी कि टोटल बोर्ड पर चार sher लिखा हुआ है। sher का जमा होता है अशार, ठीक है, यानी कि टोटल चार अशार हैं, sher हैं, ठीक है। तो यहाँ पर sher भी समझ में आ गया, चलिए बहुत अच्छी बात है, दो चीज़ें समझ में आ गई, misra sher, तो आसानी से ये दोनों टॉपिक भी समझ में आ जाएगा। देखिए ये पहला sher हो गया ना, यहाँ पर मैं लिख भी दे रही हूँ, ये हो गया पहला sher, ये हो गया दो मिसरों से बना हुआ दूसरा sher, ठीक है, ये दो मिसरों से बना हुआ तीसरा sher, और ये हो गया दो मिसरों से बना हुआ चौथा शेर। शेर तो दो ही मिसरे से बनता है ना, तो पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा, ठीक है, टोटल चार शेर हो गया। misra और शेर आप लोग समझ गए तो आप लोग टेंशन फ्री हो जाइए, radif भी समझ में आ जाएगा। radif किसे कहते हैं? शेर के आखिर में चले जाइए, यानी कि अंत में, शेर के आखिर में बार बार आने वाले कलमा या फिर कलमात को radif कहते हैं। अभी आप लोगों को समझ में नहीं आया होगा, मुझे पता है, टेंशन फ्री हो जाइए, समझ में आएगा। हम लोग इसको पढ़ेंगे ना तब समझ में आएगा। चलिए मैं पढ़ती हूँ और आप लोग ध्यान दीजिएगा, कहाँ मतलब किसे radif कहते हैं, मैं पढ़ती हूँ और तब आप लोगों को समझ में आएगा। देखिए टोटल शेर को मैं पढ़ रही हूँ, आप लोग गौर कीजिएगा। इस फूल से चेहरे को जो कोई याद करेगा, हर आन में सौ सौ चमन ईजाद करेगा। जिस बैत में तारीफ़ लिखूं उसकी भौं की, अलबत्ता हलाली भी उसे साध करेगा। मगरूर, अच्छा मगरूद लिख दी हूँ मैं यहाँ पर, दाल नहीं रहेगा, रे रहेगा, ठीक है, गलती से कभी कभी गलती हो जाती है, ठीक है, और इंसान से ही तो गलती होती है ना। चलिए, तो मगरूर ना हो साफ़ी रुखसार पे अपने, फिर नहीं तो मेरी बात को तू याद करेगा। अलबत्ता सर आँखों से करूँगा उसे मंजूर, जो इश्क का हादी मुझे इरशाद करेगा। तो आप लोग जब मैं पढ़ रही होंगी तो एक चीज़ पर आप लोगों ने गौर किया होगा कि इस सभी शेर में एक ऐसा लफ्ज़ है जो कि बार बार रिपीट हो रहा है, और वो लफ्ज़ कौन सा है? वो है करेगा। देखिए, इस फूल से चेहरे को जो कोई याद करेगा, हर आन में सौ सौ चमन ईजाद करेगा। पहले मिसरे में भी करेगा, दूसरे मिसरे में भी करेगा, यहाँ पर भी आप लोग देख सकते हैं करेगा है, यहाँ पर भी देख सकते हैं करेगा है, यहाँ पर भी है करेगा। यानी कि अब फिर से जो मैं बोली थी उसको ध्यान से सुनिए। शेर के आखिर में आने वाले बार बार कलमा या फिर कलमात को क्या कहते हैं? radif. तो देखिए ये जो लफ्ज़ है शेर के आखिर में है और ये बार बार रिपीट हो रहा है, यानी कि इसी लफ्ज़ को क्या कहेंगे? radif कहेंगे। तो यहाँ पर करेगा क्या हो जाएगा? ये करेगा एक radif है। क्या है? radif है, क्योंकि ये शेर के आखिर में है और बार बार रिपीट हो रहा है। तो करेगा क्या कहलाएगा? radif. इन सभी शेर में radif क्या है? तो करेगा, क्योंकि करेगा बार बार रिपीट हो रहा है। तो radif समझ में आ गया होगा I hope. और कुछ इसमें दिमाग लगाने वाली बात ही नहीं है। और ध्यान में रखिएगा, radif जो होता है ना, पहले शेर के दोनों मिसरों में होता है। radif पहले शेर के दोनों मिसरों में होता है। देखिए ये पहला शेर है और इसके दोनों मिसरों में radif है, करेगा करेगा, दोनों मिसरों में radif है ना। लेकिन पहले शेर को छोड़कर बाकी जितने भी शेर होते हैं ना, उन सभी शेर के दूसरे वाले मिसरे में radif होता है। जैसे कि इस पहले शेर को छोड़ दीजिए, बाकी जितने भी शेर है उस पर ध्यान दीजिए। दूसरे शेर पर अगर आप लोग ध्यान देंगे तो देखें पहले मिसरे में radif नहीं दिख रहा है, पहले मिसरे में कहीं radif दिख रहा है? करेगा नहीं दिख रहा है। लेकिन दूसरे वाले मिसरे में देखिए लास्ट में करेगा दिख रहा है, यानी कि radif है। उसी तरह तीसरा misra में आ जाइए, पहले misra में radif नहीं है बल्कि दूसरे misra में radif है। उसी तरह चौथा sher में आ जाइए, पहले misra में radif नहीं है, दूसरे misra में है। यानी कि radif जो होता है ना, पहले sher के दोनों मिसरों में होता है और पहले sher को छोड़कर बाकी जितने भी sher होते हैं उन सभी sher के दूसरे वाले misra में radif होता है, पहले वाले में नहीं। ठीक है, तो आई होप समझ में आ गया। आगे बढ़ते हैं, kafiah. radif समझ में आ गया तो kafiah तो यूँ चुटकियों में समझ में आ जाएगा। समझते हैं kafiah किसे कहते हैं। kafiah बहुत ज़्यादा आसान है, बहुत ज़्यादा, बहुत ज़्यादा। radif के ठीक पहले वाले लफ्ज़ को कहते हैं क्या? kafiah. बहुत बहुत ये है radif करेगा, और इसी के ठीक जस्ट पहले चले आइए, करेगा। ये radif जो है ना, इसके ठीक पहले चले आइए, जस्ट पहले, याद है ना, यही कहलाएगा याद। ये जो याद है ना, इसी को कहेंगे क्या? kafiah. इसको कहेंगे क्या? kafiah. ठीक है, ये हो गया आप लोगों का kafiah याद। कैसे, मैं आप लोगों को समझाती हूँ। देखिए, इस फूल से चेहरे को जो कोई याद करेगा, करेगा से पहले क्या है? याद। उसी तरह देखिए, पहले वाले misra में kafiah है, दूसरे वाले misra में भी होगा। जब पहले वाले misra में है तो दूसरे वाले misra में भी होगा। देखिए, हर आन में सौ सौ चमन ईजाद करेगा, याद करेगा, ईजाद करेगा, यानी कि याद ईजाद, प्रोनाउंसिएशन सेम है ना, प्रोनाउंसिएशन सेम है, आवाज़ सेम निकल रहा है, बिल्कुल एक जैसा। याद करेगा, ईजाद करेगा, ठीक है, यानी कि करेगा के पहले क्या है? ईजाद, और यहाँ पर करेगा के पहले क्या है? याद। याद और ईजाद दोनों का प्रोनाउंसिएशन सेम है, यानी कि ये दोनों क्या है? kafiah है। यानी कि radif के पहले क्या मिल रहा है आप लोगों को? kafiah देखने को मिल रहा है। जस्ट radif के पहले चले आइए, radif के पहले आने वाले कलमा को या फिर कलमात को क्या कहते हैं? radif, kafiah कहते हैं। तो करेगा से पहले क्या है? याद। करेगा से पहले क्या है? ईजाद। तो याद, ईजाद, यहाँ पर भी देख सकते हैं साद, तो याद, ईजाद, साद, याद, इरशाद। तो लास्ट मतलब सभी जितने भी kafiah है सभी का जो प्रोनाउंसिएशन है वो बिल्कुल सेम है। तो ये सभी क्या कहलाएंगे? kafiah कहलाएंगे। radif के पहले आने वाला क्या कहते हैं? radif के पहले आने वाला लफ्ज़ क्या कहलाता है? kafiah कहलाता है। तो radif के पहले क्या आ रहा है? याद। radif के पहले क्या आ रहा है? ईजाद। यहाँ पर भी देख सकते हैं radif के पहले साद आ रहा है, radif के पहले याद आ रहा है, radif के पहले इरशाद आ रहा है। तो सभी का प्रोनाउंसिएशन एक जैसा है, तो इन सभी को क्या कहेंगे? kafiah कहेंगे। आई होप आप लोगों को समझ में आया होगा। ये चार टॉपिक मुझे आप लोगों को पढ़ाना था। आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा और यहाँ तक समझ में आ गया, समझिए कि आप लोग urdu shayeri में एंट्री कर चुके हैं और urdu shayeri से एक भी क्वेश्चन आप अगर आप लोग के एग्जाम में पूछा जाता है तो आप लोग छोड़ कर नहीं आएंगे, मैं पूरा विश्वास दिलाती हूँ। ये चार टॉपिक हो गया। अब urdu shayeri में जितने भी पॉइंट होते हैं, जितने भी टॉपिक होते हैं ना, वो मैं आप लोगों को धड़ाधड़ पढ़ा दूंगी, आप लोग टेंशन फ्री रहें। ये चार चीज़ें समझ में आ गई, आसानी से urdu shayeri में जितनी भी चीज़ें होती हैं समझ में आ जाएंगी। स्टार्टिंग आप लोगों का मतलब बेस मजबूत होना चाहिए।
urdu shayeri को पढ़ने के लिए ज़रूरी होता है कि आप misra समझे हो, sher समझे हो, radif समझे हो और qafia समझे हो, ठीक है। तो चलिए, बहुत ही अच्छी बात है, आप लोग यहाँ तक समझ गए। अब नेक्स्ट जो urdu shayeri का टॉपिक है ना, जो कि Urdu grammar के ही अंतर्गत आता है, वो मैं आप लोगों को पढ़ाऊंगी, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा। ये तो स्टार्टिंग था, समझिए कि ये सिर्फ ट्रेलर था urdu shayeri का, जिसे जानना ज़रूरी है। अब आगे आने वाले टॉपिक के लिए ये काफ़ी हेल्प हो गया आप लोगों के लिए, मतलब ये समझ गए ना तो आगे जो urdu shayeri का टॉपिक आप लोगों को पढ़ना है वो बहुत ही आसानी से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए, यहाँ से अगर कोई भी क्वेश्चन पूछेगा तो आप लोग छोड़कर नहीं आएंगे। अब क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है इस बात को लेकर आप लोग टेंशन फ्री रहिए, मैं आप लोगों को बता दूंगी। अभी मैं आप लोगों को सिर्फ टॉपिक पढ़ा रही हूँ, ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन कराऊंगी ना लाइव, उस वक्त ऑब्जेक्टिव जब क्वेश्चन कराऊंगी तो वहाँ पर आप लोगों को पता चल जाएगा कि किस किस टॉपिक से किस किस तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस टॉपिक से किस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन लाइव कराऊंगी तो पता चल जाएगा। जिस मतलब जितना भी टॉपिक पढ़ाई हूँ ना, ऑल टॉपिक का मैं ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन कराऊंगी तो आप लोग को वहाँ पर पता चल जाएगा कि हाँ, इस टॉपिक से इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इस टॉपिक से इस तरह से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो अभी मैं आप लोग को कंटेंट दे रही हूँ, आप लोग अभी टॉपिक को पढ़ें, क्वेश्चन किस तरह से पूछा जाता है वो मैं आप लोगों को बता दूंगी, टेंशन फ्री रहें, ठीक है। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं और I hope आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिए होंगे, शेयर जितना ज़्यादा हो सके कर दे अपने पड़ोसी अपने दोस्तों के पास, आप लोग के कॉन्टैक्ट में जितने भी लोग हैं चाहो तो आप शेयर कर दे ताकि सभी लोग इस वीडियो का लाभ उठा सके। मैं आप सभी लोगों के लिए इतना एफर्ट करती हूँ तो आप तो एक छोटा सा काम कर सकते हैं ज़रूर। तो आप लोग लाइक करें, शेयर करें जितना ज़्यादा हो सके। चैनल पर अगर आप लोग नए नए आए हुए हैं, मेरे वीडियो को पहली बार देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा ताकि जब भी वीडियो अपलोड हो नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुँचे। क्योंकि उर्दू पढ़ना मतलब आप लोगों को उर्दू की टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है, उर्दू के इसी तरह के बेहतरीन ट्रिक और कंटेंट मैं लेकर आती रहती हूँ। तो वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम टू टाइम पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूरी होता है, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इसी के साथ मैं आप सभी लोगों से विदा लेती हूँ। बाय बाय, टेक केयर। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद और खुदा हाफिज़।